Hello students, my name is Avinashjadon, welcome to my channel Tez Padai। और आज मैं लेकर आया हूँ एक्सरसाइज Ex11.2 question number 7, जो कि इस एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन है और इसके बाद ये एक्सरसाइज खत्म हो जाएगी। तो क्वेश्चन है, draw a circle with the help of bangle. Bangle मतलब चूड़ी की मदद से आपको एक सर्किल ड्रॉ करना है। तो ऑब्वियसली बात है, जब भी चूड़ी से आप कोई सर्किल ड्रॉ करेंगे तो उसका सेंटर आपको नहीं मालूम होगा। Take a point outside the circle. अब एक पॉइंट आपको सर्किल से बाहर पॉइंट करना है। तो जब बाहर पॉइंट करेंगे आप सर्किल से, तो वहीं से आपके टेंजेंट ड्रॉ होंगे, जो कि आपको इस क्वेश्चन में करने हैं। Draw the pair of tangent from this point to the circle. तो सबसे पहले हमें एक बैंगल ले लेनी है और उससे सर्किल ड्रॉ करना है। तो मेरे पास बैंगल नहीं थी, तो मैं अभी एक अनवांटेड मेजरमेंट से एक सर्किल ड्रॉ कर देता हूँ। ठीक है, तो मैं अभी ये एक सर्किल मैंने ड्रॉ कर दिया है। ये एक अनवांटेड, मैंने मालूम नहीं है मेरे को इसका सेंटर कहाँ है। वैसे तो मैंने ड्रॉ किया, मुझे मालूम है ये रहा सेंटर, पर मैं मानूंगा नहीं और मैं इसका सेंटर निकालूंगा। ठीक है, तो फटाफट मैंने एक बैंगल से एक सर्किल ड्रॉ कर लिया है। अब हमें क्या करना है, कभी भी सेंटर अगर हमें निकालना हो और हमें नहीं मालूम हो तो अपोजिट साइड्स में, अपोजिट साइड नहीं, थोड़े से एंगल पर हमें एक कॉर्ड को ड्रॉ करना है। तो कैसे करना है देखिए, एक इस तरफ कर दिया मैंने कॉर्ड को और एक इसके अपोजिट तरफ से एंगल से ही थोड़ा सा एक और कॉर्ड ड्रॉ कर दी। ठीक है, अब मैंने दो कॉर्ड ले ली, एक ए बी कॉर्ड, एक सी डी कॉर्ड। अब इन दोनों कॉर्डों को हम मैं क्या करूँगा, लाइन बाइसेक्ट करूँगा। ठीक है, जो परपेंडिकुलर बाइसेक्ट होता है, जो इक्वली इनको काटेगा। तो मैंने एक पॉइंट इधर से और एक पॉइंट इधर से कट किया। ठीक है, देखिए थोड़ा सा छोटा भी कर सकते हैं। तो एक पॉइंट इधर से और एक पॉइंट इधर से, एक पॉइंट इधर से और दूसरा पॉइंट इधर से कट कर लिया। अब इस पॉइंट को मैंने क्या किया, इससे ज्वाइन कर दिया। ठीक है, ये लाइन ज्वाइन हो गई। अब इसके बाद इसको मैंने यहाँ से भी मेज़र किया और एक पॉइंट इधर, एक पॉइंट इधर और दूसरा पॉइंट इधर। उसी तरीके से इस तरह से भी एक पॉइंट इधर और दूसरा पॉइंट इधर। ठीक, अब यहाँ से मैंने इसको भी ठीक है, अब यहाँ पर ये कटा है, वो पॉइंट हमारा क्या होगा, सेंटर होगा इस सर्किल का। ठीक है, तो ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है इसकी सेंटर निकालने की। सेंटर निकल आया उसके बाद कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, आपको बिल्कुल सिंपली क्वेश्चन करना है, बस सेंटर निकालना सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ए बी और सी डी जो दो कॉर्ड लिए थे उसके लाइन बाइसेक्टर किए, जहाँ पर लाइन बाइसेक्टर कट किए वो आपका सेंटर ऑफ द सर्किल होगा। अब यहाँ से मैं एक लाइन खींच लेता हूँ जो कि एक्सटर्नल पॉइंट होगी। तो पॉइंट को हमें क्या नाम देना था, पी दे देंगे हम नाम एक्सटर्नल पॉइंट को। तो मैंने एक एक्सटर्नल पॉइंट खरीद निकाला लाइन सेगमेंट से, जो जिसको नाम दे दिया ई, और इस सेंटर को दे दिया ओ। तो ई ओ एक एक्सटर्नल पॉइंट से एक लाइन सेगमेंट खींचा है। अब यहाँ से टेंजेंट बनाएंगे इस सर्किल के। तो मैंने क्या किया, इससे आधे से ज़्यादा लेके एक आर्क ऊपर की तरफ, एक आर्क नीचे की तरफ ड्रॉ आर्क लगाए, और उसी तरीके से ई पॉइंट से भी हमने एक नीचे की तरफ से कट और एक ऊपर की तरफ से कट कर दिया। ठीक है, अब इस कट को आपस में ज्वाइन कर दिया। तो जैसे ही मैंने इसको ज्वाइन किया, एक पॉइंट मिला हमें, जहाँ से हमें क्या मिलेगा, इसका सर्किल मिलेगा। तो एक अनदर सर्किल ड्रॉ करेंगे जो कि मेज़र करेंगे इस पॉइंट को ई तक। ठीक है, इस पॉइंट को नाम भी दे देते हैं हम, आ, नेम दे दिया इसको मैंने, डी तो दे चुका हूँ मैं, मैं इसको देता हूँ एफ। ठीक है, अब यहाँ से मैंने इसको मेज़र किया और एक सर्किल इससे भी ड्रॉ कर दिया। देख रहे होंगे आप, सेंटर से होता हुआ ये सर्किल जा रहा है, तो बिल्कुल एक्यूरेट है। अब यहाँ से हमें दो टेंजेंट मिल चुके हैं जिनका नाम एक्स और दूसरे का नाम वाई डाल दिया है। ठीक है, अब ई से एक्स को ज्वाइन करेंगे, तो फटाफट मैंने ई से एक्स को ज्वाइन कर दिया और उसी तरीके से ई से वाई को ज्वाइन करेंगे, तो मैंने ई से वाई को भी ज्वाइन कर दिया और यहाँ पर हमारे दोनों टेंजेंट मेज़र हो चुके हैं, दोनों टेंजेंट बन चुके हैं। तो दोनों टेंजेंट कौन से हैं, एक E X and E Y are the tangent of given bangle. जो भी bangle गिवन होगी आपको उसका टेंजेंट इसने ड्रॉ कर दिया है। ठीक है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, I hope आपकी समझ में आया हो। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, कोई भी चीज़ ना समझ में आई हो कमेंट करें, और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करे बिना ना जाएं। Bye bye.